सभी को नमस्कार। BSc First Year Botany के सिलेबस में पेपर टू की यूनिट वन में हमने लास्ट लेक्चर में जिम्नोस्पर्म्स की स्टडी की थी। We studied about the habits and habitats of gymnosperms. हमने उनकी कुछ चारित्रिक विशेषताएँ स्टडी करी। हमने जाना हेट्रोस्पोरी क्या होती है एवं सीड हैबिट का ओरिजिन जिम्नोस्पर्म से कैसे हुआ। हमने ये भी स्टडी किया कि जिम्नोस्पर्म्स की इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस क्या है। आज इस लेक्चर सीरीज में हम यूनिट वन के रिमेनिंग टॉपिक स्टडी करेंगे। We will study about geological time scale, we will study about fossils. हम Fossilization के प्रोसेस स्टडी करेंगे, कौन सी ऐसी टेक्निक्स हैं जिनके द्वारा फॉसिल्स का फॉर्मेशन किया जाता है। साथ ही साथ हम ये भी पढ़ेंगे कि Fossil Gymnosperms क्या होते हैं। इनके दो प्रमुख उदाहरण हम स्टडी करेंगे, Lyginopteris and Williamsonia. Before we start studying that what is geologic time scale, हम जानेंगे कि जियोलॉजी क्या होती है। Geology is basically earth science. Geo का मतलब होता है अर्थ यानी कि पृथ्वी, एंड लॉजी का मतलब होता है, ये लॉगस वर्ड से निर्मित है, ग्रीक भाषा का शब्द है, और इसका मतलब होता है डिस्कोर्स या to study. So studying about earth, earth का फॉर्मेशन कैसे हुआ, कौन सी रॉक्स किस समय अर्थ पे पाई जाती थी, इन रॉक्स का फॉर्मेशन कैसे हुआ, किस तरह की रॉक्स पृथ्वी की सतह बनाती हैं, अर्थ्स क्रस्ट का फॉर्मेशन करती हैं, एवं ऐसे कौन से प्रोसेसेस हैं जो ग्रेजुअली पृथ्वी के इतिहास में धीरे-धीरे डेवलप हुए और आज के स्तर पर या प्रेजेंट एरा में जो हम सर्वाइव कर रहे हैं, हम यहाँ तक कैसे पहुँचे। तो ये काम जो होता है बच्चों, ये वैज्ञानिक करते हैं और उनको अर्थ साइंटिस्ट्स कहा जाता है, उनको जियोलॉजिस्ट्स भी कहते हैं। तो जियोलॉजिस्ट्स ने पृथ्वी की बहुत सारी स्टडी करी एवं एक Geological Time Scale जो है भूवैज्ञानिक समय मान दिया। ये एक प्रकार का कैलेंडर है जो पृथ्वी पर हुए बहुत सारे ऐतिहासिक इवेंट्स को दर्शाता है। They have divided the earth history into different time periods या टाइम इंटरवल्स। इन सभी टाइम इंटरवल्स की लेंथ जो है वो वेरिएबल है, ये एक समान नहीं है, ये इक्वल नहीं है। इस Geological Time Scale को फर्दर हम एराज में, पीरियड्स में और एपोक्स में डिवाइड करते हैं। Geological Time Scale की डेफिनेशन या परिभाषा हम पढ़ें तो ये कुछ ऐसे होगी that it is a system of chronological dating which relates geological strata, that is stratigraphy, to time.
भूवैज्ञानिक समयमान कालानुक्रमिक मापन की एक वह प्रणाली है जो स्तरिकी या स्ट्रेटिग्राफी को समय के साथ जोड़ती है। तो किस प्रकार से समय के साथ साथ पृथ्वी पर इवेंट्स हुए, ये सभी जो हैं Geological Time Scale के अंतर्गत आते हैं। ये जियोलॉजिस्ट्स ने बनाया, पैलेंटोलॉजिस्ट्स ने इस पे बहुत सारी स्टडी करी, पेलियोबॉटनिस्ट ने इसमें कंट्रीब्यूशन दिया और बहुत सारे अर्थ साइंटिस्ट्स ने इस पर काम किया और उन्होंने ये रिलेशनशिप बताई कि किस प्रकार से समय के साथ साथ पृथ्वी पर कैसे इवेंट्स हुए और अर्थ की हिस्ट्री को हम इस रूप में प्रेषित करते हैं। आइए जानते हैं कि स्ट्रेटिग्राफी क्या होती है। स्ट्रेटिग्राफी एक ऐसी साइंटिफिक डिसिप्लिन है, एक ऐसी विज्ञान की शाखा है जो यह डिस्क्राइब करती है या उल्लेख करती है किस प्रकार की रॉक्स का फॉर्मेशन पृथ्वी पर किस समय हुआ। So description of rock successions और एक जनरल टाइम स्केल पर इसको यदि मापें तो किस प्रकार के रॉक्स किस समय पाए जाते थे, ये जो है एक आधार होता है हिस्टोरिकल जियोलॉजी का। और इस टाइम स्केल को हम मिलियंस ऑफ ईयर्स में मापते हैं और इसको बनाने में बहुत समय लगा। इसको बनाने के लिए रॉक्स की एज जो है वो पता लगाई गई रेडियो एक्टिव कार्बन डेटिंग प्रणाली से। बहुत सारे फॉसिल्स की स्टडी करी गई जो फॉसिल्स अलग-अलग समय पर मिले गए और ये फॉसिल्स ही एक चीफ स्रोत हैं, एक चीफ सोर्स हैं जो हमें Geological Time Scale पढ़ने में मदद करते हैं। इस प्रकार Geological Time Scale में आप ये भी देखेंगे कि उस समय पृथ्वी पर कौन से प्लांट टाइप या प्लांट किंगडम की बात करें, एनिमल किंगडम की बात करें, फ्लोरा एवं फौना की बात करें तो कौन सी प्रजातियाँ डोमिनेंट थीं, फिर कैसे उनका एक्सटिंक्शन हुआ, उनकी जगह फिर किसने ली। So it also tells us about the diversity of plants in different different periods. इस स्केल को बनाने के लिए पहला अटेम्प्ट जो है वो एटीन सेंचुरी में हुआ, जिसमें वर्नर नाम के एक वैज्ञानिक थे जिन्होंने पृथ्वी पर पाए जाने वाली रॉक्स को अलग-अलग तरह से क्लासिफाई किया। ये चार प्रकार से क्लासिफिकेशन किया, प्राइमरी, सेकेंडरी, टर्शरी एवं quaternary. Each type of rock according to the theory was formed during a specific period. एक पर्टिकुलर समय काल में ये रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ और इसमें डिटेल स्टडीज 1820 से 1850 के बीच हुई। इस पे जो काम किया गया वो सबसे पहले ब्रिटिश जियोलॉजिस्ट्स ने किया और इसमें आप देखेंगे अलग-अलग पीरियड्स आएँगे, जैसे डिवोनियन पीरियड जो था that was named after the English county of Devon, और इस प्रकार से उनके ही ट्राइब्स के नाम के अकॉर्डिंग उन्होंने इन कालखंडों का, इन पीरियड्स का नाम दिया। सिमिलरली कार्बोनिफेरस जो है that was the adaptation of coal measures. British geologist ने इस Geological Time Scale को अलग-अलग पीरियड्स, एराज और फर्दर एजेस में विभाजित किया। तो इस प्रकार पहले ऐसे ब्रिटिश जियोलॉजिस्ट जिन्होंने इस पर काम किया, ही वॉज आर्थर होम्स, आप स्लाइड में देखेंगे, और इन्होंने एक बहुत ही अच्छी रिनोन्ड किताब के ये ऑथर थे। इन्होंने the age of earth book लिखी, जिनमें इन, इस बुक में जिन्होंने इन्होंने एस्टिमेट किया कि अर्थ की एज, जो पृथ्वी की एज है, वो करीब 1.6 बिलियन ईयर्स है। तो 1913 में इनका काम काफ़ी सराहा गया। आर्थर होम्स ने सबसे पहले Geologic Time Scale में ये डेट्स इंक्लूड करी। इस प्रकार से हम इस टाइम स्केल को डिवाइड करते हैं। जो सबसे बड़ा इंटरवल होता है, जो सबसे लॉन्गेस्ट इंटरवल या लार्जेस्ट इंटरवल होता है, that is called as eon. Eon is divided into eras, further divided into periods, and periods are further divided into epochs. आइए ये टर्मिनोलॉजी समझते हैं। ईऑन, जैसे मैंने आपको बताया, it is the largest interval और ये करीब करीब hundreds of millions of years जो है इसका ड्यूरेशन है। इस टाइम स्केल में फेनेरोजोइक ईऑन जो है ये सबसे रीसेंट है और आज से लगभग 500 मिलियन ईयर्स एगो इसकी शुरुआत हुई। पृथ्वी के इतिहास को हम चार ईऑन्स में विभाजित करते हैं और इसका क्रम जो है वो क्रोनोलॉजिकल होता है, ओल्डेस्ट टू यंगेस्ट, यानी कि यंगेस्ट यानी कि जो प्रेजेंट एरा में हम सर्वाइव कर रहे हैं। तो पहले क्या था, उसके बाद ग्रेजुअली क्या डेवलपमेंट्स हुए, क्या इवेंट्स हुए, and then the present and the youngest. तो इस प्रकार से अर्थ की हिस्ट्री को या पृथ्वी के इतिहास को हम चार ईऑन्स में विभाजित करते हैं, हेडियन, आर्कियन, प्रोटेरोजोइक एवं फेनेरोजोइक। इन तीन एराज, ईऑन्स को हेडियन, आर्कियन एवं प्रोटेरोजोइक को प्री कैम्ब्रियन भी कहा जाता है। देखिए आप, हेडियन, आर्कियन एवं प्रोटेरोजोइक, इन तीनों को हम सम्मिलित रूप से प्री कैम्ब्रियन ईऑन भी कहेंगे और इसके बाद ओल्डेस्ट टू यंगेस्ट फेनेरोजोइक आएगा और ये लगभग 12% जो है अर्थ की हिस्ट्री को रिप्रेजेंट करता है। हेडियन एवं Archaean eons are very very difficult to study because ये पृथ्वी पर लिमिटेड प्लेसेस में पाए जाते हैं, तो इनको स्टडी करना जो है वो बहुत ही मुश्किल है। ईऑन्स के बाद आते हैं एराज और ये ईऑन से छोटे टाइम इंटरवल्स होते हैं। They are second longest units of geological time. कभी-कभी मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस में पूछा जाता है, longest unit is eon and the second longest unit is eras. तो हम देखेंगे कि फेनेरोजोइक एरा जो सबसे रीसेंट है, इसको फेनेरोजोइक ईऑन जो सबसे रीसेंट है, जो सबसे यंगेस्ट है, इसको हम तीन एराज में डिवाइड करते हैं। The first is Cenozoic, the second is Mesozoic and the third is Paleozoic. इस डायग्राम में हम देखेंगे Phanerozoic means visible life, so Paleozoic, Mesozoic and the youngest Cenozoic, the present era, the present life which we people are continuing.
तो पेलियोजोइक का मतलब होता है old life. It is characterized by the presence of trilobites. Trilobites यानी कि तीन लोब वाले आर्थ्रोपोड्स, फर्स्ट फोर लिम्ड वर्टिब्रेट्स एवं लैंड प्लांट्स की उत्पत्ति सब सर्वप्रथम पेलियोजोइक एरा में हुई। इसके पश्चात मीजोजोइक एरा या मिडिल एरा, इसको हम एज ऑफ डायनासोर से रिप्रेजेंट करते हैं। पहली बार पृथ्वी पर मैमल्स, स्तनधारी जीवों की उत्पत्ति हुई, अपीयरेंस हुआ एवं फ्लावरिंग प्लांट्स अपीयर हुए। And the third is the Cenozoic, that is the new life era, जिसको हम रिप्रेजेंट करते हैं एज एज ऑफ मैमल्स और birds, and this is the era in which we are living today. So the current, the present is Cenozoic era. Further eras को हम पीरियड्स में विभाजित करेंगे और इस टाइम स्केल में पेलियोजोइक एरा को हम सर्वप्रथम डिवाइड करेंगे into Permian, Pennsylvanian, Pennsylvanian, Mississippian, Devonian, Silurian, Ordovician एवं Cambrian periods. The most well known of all the geological periods is the Jurassic period of the Mesozoic era. हम सभी भली भांति जानते हैं, हमने ये मूवी भी देखी है जिसका टाइटल है जुरासिक पार्क। स्टीवन स्पीलबर्ग जो हैं इस मूवी के डायरेक्टर थे। 1993 में इन्होंने ये एडवेंचर मूवी बनाई थी जिसका नाम था जुरासिक पार्क। तो डायरेक्टर ने ये जो नाम था ये प्रेरित होकर मीजोजोइक एरा से ही लिया था। और जुरासिक पार्क में आपने जो भी डाइवर्सिटी देखी, प्लांट्स देखे, एनिमल्स देखे, उसमें आप देखेंगे कि मुख्यतः जिम्नोस्पर्म्स और टेरिडोफाइट्स जो हैं वो बड़े फ्लरिशिंग थे। So this is the well known period, that is the Jurassic period of Mesozoic era. तो इस प्रकार से हमने पेलियोजोइक को डिवाइड किया into Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous एवं पर्मियन। ये हम क्यों पढ़ रहे हैं, इसकी महत्वता क्या है, आइए जानते हैं। जितने भी लिविंग थिंग्स हैं या लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, चाहे प्लांट्स हों, एनिमल्स हों, माइक्रोब्स हों, समय के साथ साथ इनमें बहुत परिवर्तन आए, इन्होंने बहुत सारी अडेप्टेशंस, अडेप्टेशंस को फॉलो किया और अलग-अलग क्लाइमेट के हिसाब से अलग-अलग एनवायरनमेंट में इन्होंने अपनी बॉडी को या अपनी स्ट्रक्चर को अडेप्ट किया। तो प्लांट्स हों चाहे एनिमल्स हों, इनमें समय के साथ साथ बहुत ज़्यादा परिवर्तन आए जिनको हम इवोल्यूशनरी चेंजेस कहते हैं। तो किसी समय किसी पीरियड में कोई ऑर्गेनिजम्स या एनिमल्स प्रेजेंट थे, पर धीरे-धीरे उनका एक्सटिंक्शन हुआ और वह आगे आने वाले कालखंड में नहीं मिले। तो इस प्रकार से साइंटिस्ट्स को ये डेटा मिलने के बाद एक जियोलॉजिकल रिकॉर्ड बनाने में बहुत ईजी होता है। Similarly, by correlating the strata in which certain types of fossils are found, किसी स्ट्रेटा में कोई फॉसिल मिला, किसी आगे आने वाले समय में कोई फॉसिल मिला, इस प्रकार से साइंटिस्ट को मदद मिलती है कि किसी ऑर्गेनिज्म की एवोल्यूशनरी हिस्ट्री वो समझ पाएँ, उसके बारे में इंफॉर्मेशन ज्ञात करें एवं उसकी जियोलॉजिक हिस्ट्री जो है वो भी पता लग पाए। तो अर्थ की जियोलॉजिक हिस्ट्री को जानने के लिए, समझने के लिए ये सभी फॉसिल रिकॉर्ड्स की अति आवश्यकता होती है।
आइए चलते हैं, अब हम डिवाइड करते हैं मीजोजोइक एरा को तीन पीरियड्स में, Triassic, Jurassic and Cretaceous period. Cenozoic era is divided again into three periods, Paleogene, Neogene एवं क्वाटरनरी। और अब हम पीरियड्स को डिवाइड करेंगे एराज, और एराज को हमने डिवाइड किया एपक्स में। तो सीनोजोइक पीरियड्स जो हैं इनको हम एपक्स में डिवाइड करते हैं और एपक्स को इन फिर एपक्स को हम, अ, और छोटी यूनिट्स में, टाइम इंटरवल्स में विभाजित करते हैं, जिसको हम कहते हैं एजेस। तो this is because the older rocks have been buried very deeply. कभी-कभी ऐसा होता है कि पीरियड्स को एपोक्स में डिवाइड करना या सब डिवाइड करना, अ, किसी-किसी इरा के साथ पॉसिबल नहीं होता। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि कभी-कभी जो ओल्डर रॉक्स होती हैं वो बहुत अंदर बरीड होती हैं पृथ्वी के, इंटेंसली डिफॉर्म्ड होती हैं और बहुत सारे मॉडिफिकेशंस उनमें लॉन्ग टर्म अर्थ की प्रक्रियाओं की वजह से चलते रहते हैं। इस वजह से इन रॉक्स की स्टडी कर पाना संभव होता है, बहुत मुश्किल होता है और इसीलिए ये क्लियरली अंडरस्टूड नहीं होते। पेलियोजीन पीरियड को हम फिर से ओल्डेस्ट टू यंगेस्ट क्रम में डिवाइड करते हैं इनटू पेलियोसीन, इओसीन एवं ओलिगोसीन एपक्स। नियोजीन को हम डिवाइड करेंगे मियोसीन एवं प्लियोसीन एपक्स में और क्वार्टनरी को हम डिवाइड करेंगे प्लिस्टोसीन एवं होलोसीन एपक्स में। तो आप देखेंगे इस स्लाइड में फ्रॉम ओल्डेस्ट टू यंगेस्ट हमने ये डिवाइड किए। Periods are further divided into epochs और जब हम इन सबको सम्मिलित करेंगे तो एक हायरार्की बनेगी। ये सारे हायरार्कियल कंपोनेंट्स को एक साथ जोड़ेंगे तो ये फॉर्म लेता है Geologic Time Scale का, जिसमें आप देखेंगे फ्रॉम ओल्डर टू यंगर हमने शुरू किया। सबसे नीचे जो है ओल्डर और सबसे ऊपर या करंट जो है that is the youngest most. इसमें हम जब सारे पार्ट्स को एक साथ सम्मिलित करते हैं तो ये पूरी शेप जो है ये Geologic Time Scale कहलाता है। आप देखेंगे it is divided into eons, the longest time intervals, further divided into eras, further into periods and epochs. आइए एक रिकैप करें अभी हमने जो पढ़ा। मुख्यतः Geologic Time Scale को हमने पाँच मेन इराज में डिवाइड किया, सीनोजोइक, मीजोजोइक, पेलियोजोइक, प्रोटेरोजोइक एवं Archaeozoic. Each era is further divided into periods and periods into epochs, और एपिक्स को हम फर्दर डिवाइड करते हैं लोएस्ट टाइम इंटरवल्स में, जिसको हम एजेस कहते हैं। अब हम जानेंगे कि आर्कियोजोइक एरा या पेलियोजोइक एरा या टेरोजोइक एरा में ऐसी कौन सी प्रमुख वेजिटेशन थी या इनकी क्या सामान्य विशेषताएँ थीं। सर्वप्रथम हम शुरू करेंगे आर्कियोजोइक एरा से। इसकी एज जो है ये लगभग 3000 मिलियंस ईयर एगो पहले होता था, जिस समय पृथ्वी का जो वातावरण था, जो एटमॉस्फेयर था, वो हाईली रिड्यूसिंग स्टेट में था, जिसमें मुख्यतः मीथेन, अमोनिया जैसी गैसेस प्रेजेंट होती थी।
बहुत हैवी रेनफॉल होने के कारण समुद्र का फॉर्मेशन हुआ, सी का, ओशन का, और वॉल्केनिक इरप्शंस के कारण माउंटेन्स या पर्वतों का निर्माण हुआ। सेडिमेंट्री रॉक्स का फॉर्मेशन हुआ फ्रॉम सॉइल एंड सैंड, और हम कहेंगे कि पृथ्वी पर सर्वप्रथम जीवन जो है उसकी उत्पत्ति हुई, life first appeared on earth. तो इसके जो फॉसिल्स हैं वो करीब 3.5 बिलियन ईयर्स एगो प्रेजेंट हु-, हुए थे। Consist of mainly the bacteria, जिनको हम माइक्रो फॉसिल्स भी कहते हैं, बिकॉज माइक्रो ऑर्गेनिज्म के फॉसिल्स थे like bacteria, fungi and algae. Photosynthetic bacteria जिनको हम स्ट्रोमेटोलाइट्स कहते हैं वो उपस्थित थे। और ऐसे ऑर्गेनिजम्स के इंप्रेशंस यदि रॉक्स पर आएँ उनके डेड रिमेन्स के, तो इसको हम फॉसिल कहते हैं, जीवाश्म कहते हैं। ये सभी कैरेक्टरिस्टिक्स थी आर्कियोजोइक एरा की। Next we come to Proterozoic era. It lasted about 2 billion years ago और लाइफ धीरे-धीरे कॉम्प्लेक्सिटी की ओर बढ़ी। जहां यूनिसेल्युलर प्रोकैरियोट्स हमने आर्कियोजोइक एरा में स्टडी किए, वहीं धीरे-धीरे लाइफ की जटिलता बढ़ी, कॉम्प्लेक्सिटी बढ़ी और यूकैरियोटिक ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो डेवलप हुए, इवॉल्व हुए। प्रोटेरोजोइक रॉक्स जो थे उनमें प्रिमिटिव फॉसिल्स बैक्टीरिया एवं ब्लू ग्रीन एल्गी के रूप में हमको मिले और ऐसे पहले ऑक्सीजन डिपेंडेंट एनिमल्स जो हैं उनका इवोल्यूशन हुआ। ऑक्सीजन जो है हम जानते हैं it is a by product of photosynthesis. तो इस प्रकार एटमॉस्फेयर में फ्री ऑक्सीजन का रिलीज हुआ, एटमॉस्फेयर में इसका कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा और यूकैरियोट्स जो हैं धीरे-धीरे उनका इस्टेब्लिशमेंट जो है वो बढ़ता चला गया एनवायरनमेंट में। Next we come to Paleozoic era. Paleos का मतलब होता है एंशिएंट यानी कि प्रिमिटिव या पुराना, एंड जोइक का मतलब होता है लाइफ। तो ये जो एरा है it spans, uh, approximately 200 million years and is largest one in the term of time span. तो पूरे कालखंड में जब हम देखेंगे तो ये सबसे लार्जेस्ट एरा है। इसमें मैरीन लाइफ जो है वो मुख्यतः डोमिनेंट थी, इंक्लूडिंग रेप्टाइल्स, एम्फीबियंस, आर्थ्रोपोड्स, और पहले टेरिस्ट्रियल लैंड प्लांट्स जो हैं सिल्यूरियन पीरियड में ओरिजिनेट हुए। साथ ही साथ जिम्नोस्पर्म्स, बेसिकली कॉनिफरस प्लांट्स या कॉनिफरस ट्रीज जो हैं, आ, इनका ये बहुत फ्लरिश हुए और एट प्रेजेंट इनमें से कई जो हैं वे विलुप्त हैं, वो नहीं पाए जाते हैं। और इस दौरान पृथ्वी पर बहुत सारे चेंजेस हुए, जैसे कि क्लाइमेट या जलवायु में परिवर्तन हुआ, बायोडाइवर्सिटी में परिवर्तन हुआ। एंड इस एरा के लास्ट में अगर हम देखें तो तेज़ी से मास एक्सटिंक्शन चालू हुआ, जिसमें करीब-करीब प्लांट्स और एनिमल्स की बहुत सारी प्रजातियां जो हैं वो विलुप्त हो गई, एक्सटिंक्ट हो गई, खत्म हो गई।
तो इस स्केल में आप देखेंगे पेलियोजोइक टाइमलाइन जो है इसमें सारे पीरियड्स जो हैं वो आपको दिख रहे हैं, starting from Cambrian, Ordovician, Silurian, Devonian, Carboniferous एवं पर्मियन, पेलियोजोइक एरा के periods. Next we come to Mesozoic era. Mesozoic era में डायनासोर्स का बहुत एबंडेंस थी। It era, this era is actually known as the time of dinosaurs. Uh, इस एरा की शुरुआत में हम देखें तो कॉन्टिनेंट्स जितने भी थे पृथ्वी पर वो सभी एक साथ जुड़ गए और एक बड़ा लार्ज कॉन्टिनेंट बनाया जिसको हम पैंजिया भी कहते हैं। लास्ट पार्ट में क्रिटेशियस पीरियड आया जो कि बहुत लंबे समय तक चला, लॉन्गेस्ट पीरियड था, जिसमें क्लाइमेट जो है उसमें बहुत परिवर्तन आया। अर्थ का एटमॉस्फेयर एक्सेसिवली हीट हुआ, टेम्परेचर में बहुत कम वेरिएशन था between the equator and poles. जो ध्रुव और इक्वेटर के बीच में टेम्परेचर वेरिएशन था वो बहुत ही कम था, जिसके कारण पृथ्वी पर हीटिंग जो है वो बहुत बढ़ गई। डायनासोर जो हैं वो इवॉल्व हुए और एबंडेंटली फ्लरिश हुए। कुछ हर्बीवोरस थे जो प्लांट्स को कंज्यूम करते थे और कुछ कार्निवोरस थे। कॉनिफर्स का डेवलपमेंट हुआ इन मीजोजोइक एरा और पहले फ्लावरिंग प्लांट्स जो हैं वो डेवलप हुए, इवॉल्व हुए at the end of this Mesozoic era. तो बच्चों हम लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक और ब्रेक के बाद हम स्टडी करेंगे द नेक्स्ट एरा। हम जान रहे थे मीजोजोइक एरा की कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में। हमने बताया कि this era predominantly was the era of dinosaurs. इसमें ओल्डेस्ट एंजियोस्पर्म फॉसिल के रूप में आर्कियोफ्रक्टस लायोनिनजेंसिस जो है वो चाइना में पाया गया। This is 122 million years old. ऐसे बहुत सारे मैमल्स या स्तनधारी जो हैं इवॉल्व हुए, बट केवल कुछ ही प्रजातियां थीं जो साइज़ में, आकार में बहुत छोटी थी। और इस पीरियड में, क्रिटेशियस पीरियड में बेसिकली मास एक्सटिंक्शन हुआ जिसमें बहुत सारे डायनासोर्स जो हैं वो खत्म हुए। बहुत सारे एनिमल्स और प्लांट्स जो हैं वो सर्वाइव करा उन्होंने, एक्सटिंक्शन के बाद भी उनकी प्रजातियां डेवलप हुई जिनके अंतर्गत आते हैं मैमल्स और बर्ड्स। कॉजेज ऑफ एक्सटिंक्शन की बात करें कि कैसा मास एक्सटिंक्शन हुआ जिसने बहुत सारी स्पीशीज़ को एक्सटिंक्ट कर दिया या वाइप ऑफ कर दिया या विलुप्त कर दिया, तो इसके अंतर्गत कुछ कॉजेज आते हैं जैसे एस्टीरियोइड इम्पैक्ट्स। एस्टीरियोइड्स जो होते हैं वो पृथ्वी पर, अम, छोटे से प्लैनेट के रूप होते हैं जो ऑर्बिट करते हैं पृथ्वी पर, और ये जब पृथ्वी की सतह से टकराते हैं तो बहुत ज़्यादा डिसरप्ट करते हैं वहाँ की फोना को, फ्लोरा को। जैसे इरप्टिंग वॉल्केनो है एक कारण, क्लाइमेट चेंज है या जलवायु परिवर्तन है। इन सभी रीजंस को मिला के एक टर्शरी मास एक्सटिंक्शन जो है वो इस एरा में हुआ। और पॉलिनेटिंग इंसेक्ट्स के रूप में बीज एवं वॉस्प्स जो हैं ये इवॉल्व हुए, and at the same time the flowering plants were also evolve, that is angiosperms. तो ये जो है इसको एक को एवोल्यूशन के उदाहरण के रूप में हम स्टडी करते हैं। This is studied basically as an example of co evolution. तो हमने बात करी थी कि मीजोजोइक एरा जो है वो डायनासोर्स को रिप्रेजेंट करता है। तो आप इस क्लिप के माध्यम से देखेंगे कि किस प्रकार के डायनासोर्स जो हैं वो मीजोजोइक एरा में एबंडेंटली प्रेजेंट थे और फिर मास एक्सटिंक्शन के द्वारा इनकी बहुत सारी स्पीशीज़ जो हैं वो एक्सटिंक्ट हो गई, विलुप्त हो गई। आइए अब बात करते हैं Cenozoic era. Cenozoic, again this word is originated और taken from a Latin word that is Cainozoic. Caino means most recent या जो अभी चल रहा है या करंट पीरियड, इसको हम सीनोजोइक एरा कहते हैं। The era in which we are surviving, जिसमें हम अभी जीवित हैं। This is the most exciting period of earth history. Biologically भी अर्थ में बहुत चेंजेस आए, जियोलॉजिकली भी बहुत चेंजेस आए और अर्थ की जलवायु या क्लाइमेट में भी इस, इस एरा के दौरान बहुत सारे परिवर्तन देखने को मिले। जहां पृथ्वी बहुत ज़्यादा गर्म थी, एक्सटेंसिव वेरिएशन था टेम्परेचर के बीच, इक्वेटर और पोल्स के बीच टेम्परेचर का, वहीं हम इस एरा में देखेंगे सीनोजोइक एरा में कि ग्रेजुअली पृथ्वी कूलिंग होती गई पृथ्वी पर और टेम्परेचर जो है वो बहुत कम हो गया। 65 मिलियन ईयर्स अगो इस एरा की शुरुआत हुई और अभी तक ये कंटिन्यूड है। इसमें एक्सटिंक्शन हुआ डायनासोर्स का और मैनकाइंड या मैन बींग्स या ह्यूमन बींग्स की जो है उत्पत्ति हुई। कॉन्टिनेंट्स जो हैं वो धीरे-धीरे मूव हुए टेक्टोनिक प्लेट्स से और आज जो हम देख रहे हैं अलग-अलग कॉन्टिनेंट्स जिस रूप में हैं, अपनी करंट पोजीशन में हैं, वह सीनोजोइक एरा की विशेषता है। इस एरा को हम रिप्रेजेंट करते हैं एज ऑफ मैमल्स से। जिम्नोस्पर्म्स धीरे-धीरे डिमिनिश हुए और एंजियोस्पर्म्स या फ्लावरिंग प्लांट्स की उत्पत्ति हुई, दे स्टार्टेड डेवलपिंग, जिसमें ग्रास जो है इसका बहुत इंपॉर्टेंट रोल है because it has basically acted as a producer और इसने बर्ड्स और मैमल्स के इवोल्यूशन में बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया। So this is how we will divide the periods into epochs.
Next we are going to study about fossilization. इसको हिंदी में जीवाश्मीकरण भी कहा जाता है। फॉसिल्स का मतलब होता है dead remains of plants and animals और माइक्रोब्स या soft remains of plants, animals और माइक्रोब्स। फॉसिलिस का मतलब होता है ऑब्टेन्ड बाय डिगिंग। तो fossil is any preserved remain, impression और any trace of once living thing from a past geological age. उदाहरण के तौर पर बोन्स, शेल्स, एक्सोस्केलेटन्स या चट्टानों पे आप देखेंगे कभी-कभी किसी एनिमल के या प्लांट के डेड रिमेन्स या उसकी शेप जो है वो इम्प्रेग्नेटेड रहती है, तो इसको हम स्टोन इम्प्रिंट्स कहते हैं। माइक्रोब्स के, एनिमल्स के या ऑब्जेक्ट्स के जिनको हम वुड में या ऑयल में या कोल में प्रिजर्व करते हैं। तो पृथ्वी पर कभी किसी समय जीवित रहने वाले अति प्राचीन सजीवों के परिरक्षित अवशेषों या उनके द्वारा चट्टानों में छोड़ी गई छापों को जो पृथ्वी की सतहों या चट्टानों की परतों में सुरक्षित पाए जाते हैं, इनको हम फॉसिल्स कहते हैं, इनको हम जीवाश्म कहते हैं। जीव प्लस अश्म एक संधि है जिसको हम पत्थर भी कहते हैं। तो देखते हैं ये Nemicolopterus crypticus 120 million years old fossil है जो नॉर्थ ईस्ट चाइना में हमको मिला था, जियोलॉजिस्ट्स को मिला था। देखिए ये पत्थर के ऊपर, स्टोन के ऊपर जो है इसका एक इम्प्रिंट है, आपको दिख रहा है। This is Nemicolopterus crypticus fossil, 120 million years old. आइए जानते हैं Fossilization की टेक्निक्स क्या-क्या होती हैं, पर इसके पहले हम ये समझेंगे कि पेलियंटोलॉजी क्या होती है। Palaeontology is the study of fossils. Fossils की स्टडी क्यों करते हैं? क्योंकि हमको मालूम है कि ये अर्थ की जियोलॉजिकल हिस्ट्री की इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन हमको देते हैं। So palaeontology is the study of fossils. उनकी एज, उनकी आयु क्या है, किस प्रकार से वे बने, उनका मेथड ऑफ फॉर्मेशन एवं उनकी क्या महत्वता है। पृथ्वी के इतिहास को हम स्टडी करें, इवोल्यूशनरी सिग्निफिकेंस यदि हम पढ़ें, ये बेसिकली स्पेसिमेंट्स होते हैं और 10,000 ईयर ओल्ड तक इनका जो स्पैन है, एज स्पैन है, वो होता है। इनका साइज जो है वो वेरी करता है, करीब 1 माइक्रोमीटर बैक्टीरिया का फॉसिल हो सकता है और डायनासोर का फॉसिल वहीं देखें तो बहुत सारे मीटर्स लॉन्ग जो है साइज में होता है। एक पॉपुलर वैज्ञानिक या palaeobotanist doctor professor Birbal Sahni, he is an Indian palaeobotanist, जिन्होंने फॉसिल्स पर एक्सटेंसिव शोध किया, रिसर्च की। इंडियन सब कॉन्टिनेंट के फॉसिल्स पर इन्होंने बहुत गहन अध्ययन किया। इनको बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था जियोलॉजी में, आर्कियोलॉजी में, और इन्होंने स्थापना करी थी Birbal Sahni institute of palaeobotany, एक बहुत ही प्रसिद्ध वैज्ञानिक संस्थान है, लखनऊ में सिचुएटेड है। 1946 में बीरबल साहनी ने इसको इसमें बहुत एक्सटेंसिव जो है शोध किया था फॉसिल्स के ऊपर। आइए बात करते हैं कि Fossilization प्रोसेस क्या है, जिसको हम जीवाश्मकरण भी कहते हैं। एक ऐसी प्रक्रिया जिसके द्वारा प्लांट या एनिमल जो है वो धीरे-धीरे फॉसिल में बदलता है। तो सर, सर्वप्रथम हम देखेंगे कि जब एनिमल्स हैं, प्लांट्स हैं या बाकी और अदर ऑर्गेनिजम्स हैं, माइक्रोब्स हैं, जब इनकी मृत्यु होती है, व्हेन दे डाई, तो धीरे-धीरे इनके बॉडी पार्ट्स जो हैं वो डीके या डिकम्पोज होने लगते हैं और जब ये पूर्णतः डीके हो जाते हैं तो ये फॉसिल्स का रूप ले लेते हैं, ये प्रिजर्व्ड रहते हैं। दूसरा रीज़न अधिक ऊष्मा, जिसको हम हीट कहते हैं या प्रेशर कहते हैं, जब ये बरीड रहते हैं, चट्टानों के अंदर धसे हुए रहते हैं, तो हीट और प्रेशर की वजह से इनके अंदर के सॉफ्ट टिश्यूज़ जो हैं वो जैसे लीव्स हैं, बॉडी पार्ट्स हैं फिशेस की, ये धीरे-धीरे हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन रिलीज करते हैं, leaving behind a residue of carbon, carbon के साथ साथ, and this process is called as carbonization. तो ये एक कार्बन इंप्रेशन का फॉर्मेशन करते हैं किसी भी डेड ऑर्गेनिज्म का। रॉक्स के ऊपर, बेसिकली सेडिमेंट्री रॉक्स पर इनका फॉर्मेशन होता है और इस प्रोसेस को हम कहते हैं कार्बोनाइजेशन। हम इस स्लाइड के माध्यम से देखेंगे कि कैसे जीवित फॉर्म्स जो हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं, वो फॉसिल्स में टर्न होते हैं जब वो बरीड होते हैं, पृथ्वी पर अंदर दब जाते हैं क्विकली आफ्टर देयर डेथ, उनकी मृत्यु पश्चात। तो किस प्रकार से पानी आता है और सेडिमेंट्स उनके ऊपर डिपॉजिट होते हैं और वह धीरे-धीरे अंदर चले जाते हैं। इसके बाद उनकी बॉडी पार्ट्स जो हैं वो डीके होते हैं एंड हाइड्रोजन, ऑक्सीजन, कार्बन का जो है वो रेसिड्यू बचता है, कार्बनाइजेशन का प्रोसेस होता है और फॉसिल फॉर्मेशन होता है। The third important technique is permineralization या पेट्रीफिकेशन भी इसको कहते हैं। सबसे ज़्यादा कॉमन टेक्निक यही होती है। जब किसी ऑर्गेनिज्म के सॉफ्ट टिश्यूज़ जो हैं वो सेडिमेंट्स के अंदर डीके हो जाते हैं तो उनके हार्ड पार्ट्स जो हैं, हार्ड अवशेष जो हैं वो रह जाते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो बोन्स हैं, that is the hard tissue. इसके बाद वाटर जो है उनके अंदर सीप करता है, मिनरल्स जो हैं वो डिसॉल्व होते हैं और धीरे-धीरे ऐसी स्पेसेस के अंदर भी, उनकी जो इंटरसेल्यूलर स्पेसेस जो हैं उनके अंदर भी पानी सीपेज के थ्रू पहुँच जाता है, जहाँ पे क्रिस्टल फॉर्मेशन होने लगता है। तो ये जो मिनरल्स होते हैं ये क्रिस्टलाइज हो जाते हैं और ये धीरे-धीरे हार्ड होके सेडिमेंट्री रॉक के अंदर इंकेस हो जाते हैं, फिट हो जाते हैं और इस प्रोसेस को हम कहते हैं पेट्रिफिकेशन या परमिनरलाइजेशन।
The next is replacement. Minerals in groundwater replace the minerals that make up the bodily remains after the water completely dissolves the original hard parts of the organism. जब किसी ऑर्गेनिज्म की मृत्यु उपरांत उसके हार्ड पार्ट्स जो हैं वो कम्प्लीटली डिसॉल्व हो जाते हैं, तो ग्राउंड वाटर या वाटर में उपस्थित जो मिनरल्स होते हैं वो उसकी बॉडी के मिनरल्स को रिप्लेस कर देते हैं और एक ठोस पदार्थ का फॉर्मेशन करते हैं जिसको हम फॉसिल कहते हैं। The next is moulds and casts. यदि किसी ऑर्गेनिज्म की सेडिमेंट्री रॉक में डेड रिमेन कंप्लीटली डिसॉल्व हो गए, अच्छे से डिसॉल्व हो गए, तो फिर उस रॉक में बाहर की सतह पर एक्सटीरियर साइड पर एक इम्प्रेशन बन जाता है और इसको हम कहते हैं एक्सटर्नल मोल्ड। यदि इस मोल्ड के अंदर मिनरल्स या वाटर भर जाए, सीपेज के थ्रू पहुँच जाए, तो फिर इसको हम कह-, कहते हैं कास्ट। तो पहले एक्सटर्नल मोल्ड बनता है and in case the mould gets filled with the minerals, minerals से जब वो भर जाता है तो उसको वो एक अलग रूप ले लेता है और इसको हम कहते हैं कास्ट फॉर्मेशन हुआ। तो कंप्लीटली जब रॉक के अंदर या सेडिमेंट्री रॉक के अंदर एक ऑर्गेनिज्म के डेड रिमेन्स डिसॉल्व हो जाते हैं तो रॉक के ऊपर उसका एक इम्प्रेशन बनता है जिसको कहा जाता है एक्सटर्नल मोल्ड। इस डायग्राम में आप देखेंगे आपको उस ऑर्गेनिज्म के डेड रिमेन्स का इम्प्रेशन जो है वो एक्सटर्नल मोल्ड के रूप में दिख रहा है और वहीं पर आपको एक शेल दिख रहा है जो अनऑल्टर्ड है, जिसमें कहीं कोई परिवर्तन नहीं आया है, कोई चेंज हम नहीं देख रहे हैं, इसको हम अनऑल्टर्ड शेल कहेंगे। और वहीं उस शेल का इम्प्रेशन जो है वो रॉक के ऊपर प्रेजेंट है, इसको हम देंगे मोल्ड का रूप, एक्सटर्नल मोल्ड इसको हम कहेंगे। Next we come to adpression. इसको हम कॉम्प्रेशन एवं इम्प्रेशन भी कहते हैं और कॉम्प्रेशन फॉसिल्स के अंतर्गत हम फॉसिल फर्म्स के बारे में पढ़ते हैं। तो जब किसी ऑर्गेनिज्म में उसके ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल्स जो हैं उनका केमिकल रिडक्शन होता है तो वो कॉम्प्रेशन फॉसिल्स का रूप ले लेते हैं। So compression fossils are a result of series of chemical reductions in the complex organic molecule composing the organism's tissue. तो मृत्यु उपरांत जो भी ऑर्गेनिज्म की डेथ हुई, वेदर प्लांट और एनिमल, उसके टिश्यूज में जितने भी ऑर्गेनिक कंपाउंड्स या यौगिक होंगे प्रेजेंट, उन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स में केमिकल रिडक्शन रिएक्शंस होंगी और इस कारण उनमें कंप्रेशन फॉसिल्स जो हैं वो बनेंगे। इन दिस केस जो फॉसिल है उसमें ओरिजिनल मटेरियल तो रहेगा, बट उसका कहीं ना कहीं जो स्टेट है वो जियोकेमिकली बदल चुका होगा, जियोकेमिकली ऑल्टर्ड स्टेट में वो फॉसिल प्रेजेंट रहेगा और इस प्रोसेस को बोलते हैं एडप्रेशन या कॉम्प्रेशन इंप्रेशन फॉसिल्स।
कुछ फॉसिल्स को एम्बर में भी प्रिजर्व किया जाता है। एम्बर जो है वो येलो या ऑरेंज कलर्ड का एक सेमी प्रेशियस स्टोन होता है और फ्रीक्वेंटली इसका उपयोग जो है वो ज्वेलरी मेकिंग में किया जाता है। एम्बर के अंदर हम फॉसिल, अ, या डेड रिमेन्स को प्रिजर्व करते हैं फॉसिल के रूप में। Basically it is a fossilised hardened, एकदम ठोस जो है ट्री रेजिन है। हम देखेंगे कभी-कभी कुछ सीजन में ऐसा होता है कि कुछ प्लांट्स या कुछ ट्रीज जो हैं वो अपनी बार्क पे, छाल पे कुछ ऐसे केमिकल कंपाउंड्स का सेक्रीशन करते हैं जो बड़े स्टिकी से होते हैं। जैसे अभी आप देखेंगे मैंगो ट्री पे, आम में कुछ रेजिन्स या स्टिकी मटेरियल या गम्स का सेक्रीशन होता है। तो ये रेजिन्स ही हैं जिनके अंदर फॉसिल्स को प्रिजर्व किया जाता है। तो it is a hard tree resin. आप देखेंगे इस स्टोन के अंदर फॉसिल्स का फॉर्मेशन या preservation. Next we come to another terminology जिसको हम कहते हैं इंडेक्स फॉसिल्स। इंडेक्स फॉसिल्स के और सिनोनिम्स भी हैं, जैसे कि गाइड फॉसिल्स भी इनको कहा जाता है, इंडिकेटर फॉसिल्स भी इनको कहा जाता है। They are used to define and identify geologic periods. अलग-अलग geologic period, uh, geologic time scale के अलग-अलग पीरियड्स को डिफाइन करने में, परिभाषित करने में और उनको आइडेंटिफाई करने में इंडेक्स फॉसिल्स जो हैं वो बड़े उपयोगी होते हैं। ये एंशिएंट एनवायरनमेंट के बारे में जानकारी देते हैं। ऐसे कौन से एनिमल्स थे जो अलग-अलग स्टेजेस में प्रेजेंट रहते थे, कैसे उनका एक्सटिंक्शन हुआ और उनको किसने रिप्लेस किया और उनका मिग्रेशन हुआ तो वो किस रूट से हुआ, किस पॉसिबल रूट से हुआ, ये जानकारी भी है, ये हमको इंडेक्स फॉसिल्स से ही मिलती है। तीसरा, क्लाइमेट में यदि जलवायु में कोई चेंजेस हों तो वो भी इंडेक्स फॉसिल्स हमको बताते हैं। Next is the study about palaeo ecology and palaeo geography. Similarly अगर हमें रॉक्स की एज को एस्टिमेट करना है या कुछ ऐसे ऐतिहासिक प्रमाण जो हैं वो इकट्ठे करने हैं, इवोल्यूशनरी एविडेंसेस को एकत्रित करना है, फाइलोजेनी को स्टडी करना है। Phylogeny is the study of evolutionary history of an organism, तो हम इंडेक्स फॉसिल्स का उपयोग करते हैं। एक्सप्लोरेशन ऑफ फॉसिल फ्यूल्स, हम जानते हैं कि प्लांट्स और एनिमल्स के डेड रिमेन्स से फॉसिल फ्यूल्स का फॉर्मेशन होता है। फॉर एग्जाम्पल कोल है, पेट्रोलियम है। तो इस प्रकार से कैसे ये एक्सप्लोर किए जाते हैं, इसमें भी हम इंडेक्स फॉसिल्स की जो है मदद लेते हैं। Next we come to the techniques to study fossilization. Fossilization प्रक्रिया को किस प्रकार से स्टडी किया जाए। The first technique is also called X-ray technique. Highly sensitive technique होती है, इसमें सेल्यूलॉइड फिल्म का उपयोग किया जाता है, एक्सरे फोटोग्राफ्स लिए जाते हैं फॉसिल स्पेसिमेंट्स के।
The second technique is the microtomy technique. जितने भी फॉसिल स्पेसिमेंट्स हैं उनको या द मैसरेटेड टिश्यूज़ हैं उनको सबसे पहले हम वैक्स में एम्बेड करते हैं। वैक्स के अंदर हम इनको एम्बेड करते हैं, एम्बेडिंग इस प्रोसेस को कहा जाता है। और इसमें एक स्पेशलाइज्ड वैक्स का उपयोग होता है जिसको हम पैराफिन वैक्स भी कहते हैं। तो आपने फॉसिल स्पेसिमेंट्स को या जो टिश्यूज़ हैं उनको वैक्स में एम्बेड किया माइक्रोटोमी या सेक्शनिंग के पहले, और फिर इस एम्बेडेड मटेरियल को ड्राई होने के बाद माइक्रोटोमी द्वारा सेक्शन किया जाता है, इसकी सेक्शनिंग होती है। और सेक्शनिंग के बाद रिबन्स कट करते हैं हम, फिर हम इसकी स्टेनिंग करते हैं और स्टेनिंग के उपरांत हम स्लाइड्स के द्वारा इसको स्टडी करते हैं हिस्टोलॉजी के द्वारा। The third technique is the maceration technique. तो पहले हमने पढ़ी कैसे हम एक्सरे फोटोग्राफ्स लेंगे सेल्यूलॉइड फिल्म्स के, सेल्यूलॉइड फिल्म्स यूज़ करके। सेकेंड टेक्निक हमने माइक्रोटोमी टेक्निक पढ़ी। Third technique is also very very useful technique जिसको हम बोलेंगे मैसेरेशन टेक्निक। इसमें हम फॉसिल मटेरियल या स्पेसिमेन को सबसे पहले 5% पोटेशियम हाइड्रोक्साइड एवं कॉन्सेंट्रेटेड नाइट्रिक एसिड को मिक्स करके इसमें इमर्स करके रखेंगे करीब एक हफ्ते के लिए, वन वीक के लिए। And then the material is washed thoroughly with water और उसके बाद इसको हम NaOH या सोडियम हाइड्रोक्साइड के सोल्यूशन में इंक्यूबेट करेंगे। This is followed by the sectioning of the technique using the sectioning technique. Next we come to ground thin section technique. इसमें हम स्पेसिमेन को छोटे-छोटे सेक्शंस में कट करेंगे। जो स्पेसिमेन की सतह है उसको हम स्मूथ करेंगे, उसको हम ग्राइंड करेंगे यूजिंग 400 कार्बोरंडम। कार्बोरंडम जो है ये सिलिकॉन कार्बाइड है, आप जानते हैं कि ये सेमीकंडक्टर के रूप में यूज़ होता है। और फिर हम जो स्मूथ सरफेस है उसके सेक्शन को ग्लास स्लाइड के ऊपर माउंट करेंगे। इस, इस टेक्निक के बारे हम में हम आगे पढ़ते हैं, जानते हैं कि ये कैसे क्रियान्वित होती है। इसके पहले हम लेंगे एक छोटा सा ब्रेक। तो हम स्टडी कर रहे थे ग्राउंड थिन सेक्शन टेक्निक, जिसमें हम स्पेसिमेन को छोटे-छोटे सेक्शंस में कट करेंगे और फिर सिलिकॉन कार्बाइड या 400 कार्बोरंडम से हम इसको स्मूथ करेंगे और फिर स्मूथ सरफेस सेक्शंस को हम ग्लास स्लाइड पर माउंट करेंगे। फिर उसको वार्म करेंगे, उसको मेल्टिंग रेजिन से, मेल्टेड या गर्म रेजिन से कोट करेंगे। धीरे-धीरे वो कूल होता चला जाएगा और फिर हम फास्टन स्पेसिमेंट्स को बड़े छोटी-छोटी थिन स्लाइसेस में कट करेंगे। उसको फिर से उसका सरफेस जो है वो कार्बोरेंड्रम यूज़ करके 100 कार्बोरेंड्रम सिलिकॉन कार्बाइड यूज़ करके ग्राउंड करेंगे, स्मूथ करेंगे और लिक्विड रेजिन माउंटिंग मीडियम का इस्तेमाल करके इन सेक्शंस को पुनः स्लाइड पे माउंट करेंगे। तो इस प्रकार से हमने देखा कि X-ray technique, microtomy technique, maceration technique एवं ग्राउंड थिन सेक्शन टेक्निक का उपयोग किया जाता है Fossilization की स्टडी के लिए। Next we are going to start with fossil gymnosperms. Fossil gymnosperms क्या हैं, इसमें हम दो उदाहरण स्टडी करेंगे, लिग्नोप्टेरिस एवं विलियमसोनिया। तो क्लास वन जो है वो साइको साइकैडोप्सिडा और ऑर्डर जो है वो है टेरिडोस्पर्मेल्स या साइकैडोफिलिकेल्स भी हम इसको कहेंगे। ये ऐसे फॉसिलाइज प्लांट्स हैं जो सबसे पहले अपर डिवोनियन पीरियड में अपीयर हुए and they were very commonly found in the Carboniferous period और पर्मियन स्ट्रेटा तक ये एक्सटेंडेड रहे, प्रेजेंट रहे। और पर्मियन के अंत में इनकी जो प्रजातियां हैं वो धीरे धीरे दे स्टार्टेड डिक्लाइनिंग, डिसअपियरिंग और फिर ये पूरी तरह से जो है डिसअपियर हो गए पृथ्वी से। इन प्लांट्स में अगर हम बात करें तो सबसे सिंपलेस्ट जो थे वो थे टेरिडोफाइट्स या फर्न्स, जिनमें प्रॉपर रूट्स नहीं थे, with no roots at all and some were without any leaves, leaves भी नहीं थी। कार्बोनिफेरस स्ट्रेटा जो है वो बहुत ज़्यादा रिच है, बहुत ज़्यादा फॉसिल्स जो हैं वो आपको कार्बोनिफेरस पीरियड के प्लांट्स से प्राप्त होते हैं, बहुत रिच होते थे प्लांट रिमेन्स में। और इनके साथ साथ along with these fossil pteridophytes या स्पर्म्स सीडेड प्लांट्स भी उपस्थित थे। तो ऐसे प्लांट्स जो सीड्स बियर करते थे उनको फॉर्मली हम बोलते थे साइकैडोफिलिकेल्स ऑर्डर के अंतर्गत आने वाले plants. And this group of seeded plants was very much dominant and widespread in Carboniferous era. और इसका जो सबसे बेस्ट नोन एग्जाम्पल है या बेस्ट नोन प्लांट है that is Lignopteris, which is the best known of all the Carboniferous plants. तो इसको लिग्नोस्टोमा भी कहते हैं क्योंकि अलग-अलग जगहों पर इसके फॉसिल्स या जीवाश्म हमको मिले। तो जब कोन मिला तो उसके कैरेक्टर स्टडी किए गए, सीड के कैरेक्टर स्टडी किए गए, तो हमने इसको लिग्नोस्टोमा बोला। और जब इसका फॉसिल स्टेम के रूप में मिला तो हमने इसको लिग्नोप्टेरिस का नाम दिया। तो ऑन द होल सरफेस इसकी कोन पे, सीड्स पे कैपिटेट ग्लैंड्स की उपस्थिति पाई गई, capitate glands were present and because of the presence of these capitate glands वैज्ञानिकों को ये आइडिया मिला कि अलग-अलग पार्ट्स जो हैं वो हो सकता है एक ही प्लांट के हों, जैसे मैंने आपको बताया स्टोमा और लिग्नोप्टेरिस कोन या स्टेम। तो इसमें और भी कुछ इंपॉर्टेंट फैमिलीज थी जैसे लिग्नोप्टेरिडेसी, मेड्यूलोसेकेसी, काल्मोपिटेसी, पेल्टास्पर्मेसी एवं कॉर्स्टोस्पर्मेसी, कॉर्स्टोस्पर्मेसी। फिर पंत ने, डीडी पंत ने 1957 में एक अलग ही क्लास जो है इसको नाम दिया टेरिडोस्पर्मोप्सिडा इन प्लांट्स के लिए, और इसको छह ऑर्डर्स में इस क्लास को उन्होंने विभाजित किया, लिग्नोप्टेरिडेल्स, मेड्यूलोसेल्स, ग्लॉसोप्टेरिडेल्स, पेल्टास्पर्मेल्स, कॉरिस्टोपर्मेल्स एवं कैटोनिएल्स। तो ये जो जीनस है दैट इज लिग्नोप्टेरिस कैलमेटोथीका। इसकी सिस्टमैटिक पोजीशन कुछ इस प्रकार से है, class, order, families Lignopteridaceae and the genus is Lignopteris and इसको हम लिग्नोडेंड्रॉन भी कहते हैं। इसकी कुछ मॉर्फोलॉजिकल विशेषताएं हम देखेंगे कि इसका जो स्टेम है आप देखेंगे पिक्चर में वो स्लेंडर है, लार्ज स्केली लीव्स के द्वारा ये घिरा हुआ है, कवर्ड है, एडवेंटिशियस रूट्स जो है वो बेस पर डेवलप्ड है। और बेसिकली इस प्लांट की प्रवृत्ति या नेचर की बात की जाए तो it is a climber. Lignopteris oldhamia Calimatotheca hueninggausii was described by Williamson, Scott, Brongniart, Binet, Poutoni एवं ओलिवर एंड स्कॉट। तो इतने सारे महान वैज्ञानिकों ने इस पर स्टडी करी और इसका विश्लेषण दिया, इसको डिस्क्राइब किया। प्लांट्स जो हैं वो वाइन लाइक हैं, लार्ज फ्रॉन्ड्स हैं, स्टेम जो है इरेक्ट है, ब्रांच्ड है, दो से चार मिलीमीटर डायमीटर का है। लीव्स जो है इसमें बाय और ट्राई पिनेटली कंपाउंड होती हैं, स्पाइरली अरेंज्ड होती हैं और जो पिन्ने हैं वो राइट एंगल्स पे रैकिस से प्रेजेंट होते हैं, सिचुएटेड होते हैं ऑपोजिट टू ईच अदर और पिन्ने में पिन्यूल्स जो हैं वो पाई जाती हैं, प्रेजेंट होती हैं। आप देखेंगे स्ट्रक्चर में the rachis arrangement and the presence of pinnules in pinnae. Reproductive structure की बात करें तो कुछ पेलियोजोइक लीव्स जो हैं उनके अंदर माइक्रोस्पोरेंजिया जैसी संरचनाएं उपस्थित हैं। फर्टाइल पिन्यूल्स जो हैं वो पेल्टेट फॉर्म में प्रेजेंट हैं और करीब करीब छः स्पोरेंजिया इनके अंदर प्रेजेंट होते हैं और ये स्पोरेंजिया जो हैं बायलॉक्यूलर नेचर के हैं। ये जो है ट्रांसवर्स सेक्शन है स्टेम का, लिग्नोप्टेरिस ऑल्डहेमिया के स्टेम का। आप देखेंगे epidermis, outer inner cortex, phloem, secondary xylem, leaf scars इनमें प्रेजेंट है। जो ट्रांसवर्स सेक्शन हमने देखा ये नियरली सर्कुलर है। एपिडर्मिस के बाद आउटर कॉर्टेक्स, इनर कॉर्टेक्स जो पेरेन्काइमेटस सेल से घिरा हुआ है, बना हुआ है, और कॉर्टेक्स के आगे हम देखेंगे तो पेरिसाइकल है जो स्क्लेरोटिक सेल्स या कोशिकाओं के द्वारा बनी है, और पेरिसाइकल के बाद फाइव स्ट्रैंड्स जो हैं वो वैस्कुलर बंडल्स के जो हैं वो प्रेजेंट है। हर एक वैस्कुलर बंडल जो है वो मीजार्क है एवं इसमें प्राइमरी फ्लोएम जो है वो आउटर साइड पे प्रेजेंट होगा और सेंटर में एक लार्ज पिथ है जो पेरेन्काइमेटस कोशिकाओं की बनी है, लिग्नोप्टेरिस ऑल्डहेमिया। सीड की बात करें तो बेस्ट नोन सीड जो है इट हैज़ बीन डिस्क्राइब्ड और इसको हम लिग्नोस्टोमा भी कहते हैं। ये छोटे साइज़ के होते हैं, बैरल शेप के होते हैं और एक संरचना जिसको हम क्यूप्यूल कहते हैं उसके अंदर ये इंक्लोज्ड होते हैं। जब परिपक्व हो जाते हैं ये सीड्स या बीज तो फिर क्यूप्यूल की जो ओपनिंग होती है वो खुलती है। इसमें जो ओव्यूल होता है दैट इज ऑर्थोट्रोपस। ऑर्थोट्रोपस ओव्यूल ऐसा होता है बच्चों जिसमें माइक्रोपाइलर एंड एवं चलाजल एंड जो है वो एक ही लाइन में होता है।
साइकेडियन टाइप भी इसको कह सकते हैं। रेडियली सिमेट्रिकल होते हैं। पोलन ग्रेन्स जो हैं वो पोलन चेम्बर्स में पाए जाते हैं। इस प्रकार से आप देखेंगे कि किस प्रकार पोलन चेम्बर जो है it is getting opened. Nucellus का जो कोर है वो आपको दिखाई दे रहा है और पोलन ग्रेन्स जो हैं, मेगास्पोर मेम्ब्रेन जो है वो आपको लॉन्जिट्यूडनल सेक्शन में लिग्नोप्टेरिस ऑल्डेमिया के सीड में आपको ये संरचना दिख रही है। पोलन चेम्बर की ओपनिंग और पोलन ग्रेन्स की इसमें उपस्थिति आपको इस फोटोग्राफ में दिख रही है। ये एक जो पोलन चेम्बर है या जो ओव्यूल हम कहेंगे बैरल शेप का है। आप ये संरचना ध्यान से देखें, ऑब्जर्व करें। न्यूसेलस, फीमेल गैमेटोफाइट, क्यूप्यूल की ओपनिंग, पोलन चेम्बर इसके अंदर और उसके अंदर pollen grains. The next fossil gymnosperm is Cycadopsida class का, ऑर्डर साइकेडियोडिएल्स या बेनिटिएल्स, और इसमें हम दो सेपरेट ग्रुप्स में इसको स्टडी करते हैं, बेनिटिएल्स एवं साइकेडेल्स। क्लासिफिकेशन जो है वो स्पॉन ने दिया, 1965 में दिया था, और हम इसको तीन क्लासेस में विभाजित करते हैं, साइकेडियोइडेसी, विलियमसोनेसी एवं विलैंडियलेसी। तो जीनस जो है that is Williamsonia, या हम इसको कहेंगे विलियमसोनिया सेवार्डियाना साहनी, क्योंकि सबसे पहले इस पे बीरबल साहनी ने इंडियन सब कॉन्टिनेंट पे काम किया था। The systematic position is there before you on the slide. तो family is Williamsonaceae and the genus is Williamsonia. Williamson ने 1870 में सबसे पहले इसकी फर्स्ट स्पीशीज को डिस्क्राइब किया और this was reported from the era Jurassic era, और इसीलिए इसको नाम दिया विलियमसोनिया गीगास। और इंडियन टाइप जो है विलियमसोनिया सेवार्डियाना साहनी इसको डिस्क्राइब किया गया जुरासिक पीरियड में, और यहाँ पर ये सिल्सिफाइड कंडीशन में राजमहल एरिया बिहार में सबसे पहले गोंडवाना रॉक्स पर पाया गया। जो प्लांट्स हैं वो टॉल हैं, स्लेंडर हैं, ब्रांच्ड हैं, ओव्यूलिफेरस फ्लावर है, 2 मीटर की हाइट जो है वो इनमें डेवलप होती है। Stem is cylindrical branched, it is erect. इसकी एनाटॉमी जो है वो कॉनिफर्स के समान होती है। पिथ जो है वो लार्ज है, जिसमें जाइलम का डेंस कॉम्पैक्ट मास प्रेजेंट होता है, जाइलम एवं फ्लोएम का। और जो स्ट्रॉबिलाई या कोन होते हैं वो शॉर्ट ब्रांचेस या लैटरल शूट्स पे पाए जाते हैं, और ब्रांचेस जो हैं वो स्केल्स के द्वारा जो ब्रांचेस हैं वो घिरी हुई रहती हैं। तो आप ये पिक्चर में देखिए Williamsonia sewardiana Sahni, female strobilus और स्टेराइल शूट जो हैं वो आपको दिख रहे हैं इसमें with the leaves. Male strobilus में नंबर ऑफ स्टेमिन्स हैं जो आपस में फ्यूज करके एक डिस्क शेप या कप शेप संरचना का फॉर्मेशन करते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे vertical section of the ovuliferous flower या floral bud of Williamsonia gigas.
लीफलेट्स जो हैं स्टॉक्स पे प्रेजेंट होंगी। मेल पोर्शन जो विलियमसोनिया का है वो बहुत रिजेंबल करता है साइकोडियो, साइकेडियोडिया को, और बहुत सारे मेल स्ट्रॉबिलाई जो हैं वो डिस्क्राइब हो गए हैं, बट कहीं भी कोई फीमेल पोर्शन इनमें नहीं पाया गया है। तो इसीलिए हम बताते हैं कि जो मेल स्ट्रॉबिलाई हैं वो यूनिसेक्सुअल हैं, while the females are basically bisexual. और last but not the least, आज के लेक्चर को हम कंक्लूड करेंगे यूज़ ऑफ फॉसिल्स से। तो फॉसिल्स का उपयोग जो है मुख्यतः स्टैम्प्स के रूप में यूज़ हुआ। आप स्लाइड में देखेंगे हम स्टैम्प्स में फॉसिल्स की जो पिक्चर्स हैं उनको दर्शा रहे हैं। And the second use is that prehistoric organisms के जो फॉसिल्स हैं या जो ऑर्गेनिक रिमेन्स हैं, हम उनसे जो हैं वो कोल और पेट्रोलियम का फॉर्मेशन करते हैं। They are very good sources of energy and when these fuels are burn तो एनर्जी इज रिलीज्ड, और इस एनर्जी को हम बहुत सारे प्रोसेसेस में हार्नेस करते हैं, यूज़ करते हैं, चाहे वो विद्युत, अ, उत्पादन की बात हो, इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन की बात हो, चाहे पावर व्हीकल्स को रन करने की बात हो या एक हीटिंग सोर्स की बात हो हमारे घरों में। ये सारे बहुत सारे इंपॉर्टेंट इंडस्ट्रियल यूजेस हैं इन फॉसिल फ्यूल्स के, जिनको हम कोल अथवा पेट्रोल के रूप में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर जनरेशन के रूप में यूज़ करते हैं। तो आज हमने जो स्टडी किया, आइए हम एक बार रिकैप करें। We studied about very important timeline या कैलेंडर ऑफ अर्थ्स हिस्ट्री जिसको हम कहते हैं। पृथ्वी के इतिहास में होने वाले बहुत सारे इवेंट्स को हमने एक टाइमलाइन के माध्यम से पढ़ा, जिसको हम Geologic Time Scale भी कहते हैं। हमने सारे इराज को पढ़ा, eons, periods, eras and then further ages, epochs. हमने इनके अंदर प्रमुख डोमिनेंट वेजिटेशन को स्टडी किया, प्लांट वेजिटेशन, एनिमल वेजिटेशन, कौन से इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स थे वो स्टडी किए। फिर हमने जाना कि पेलियोन्टोलॉजी क्या होती है, फॉसिल्स क्या होते हैं, Fossilization प्रोसेस क्या होता है, कैसे फॉसिल्स जो हैं उनको बनाया जाता है, कौन से टेक्निक्स यूज़ किए जाते हैं और फिर उनकी स्टडी कैसे होती है using x-ray technique, microtomy technique, ground thin sectioning technique. उसके पश्चात हमने जाना कि कैसे जिम्नोस्पर्म्स या हम कहें Fossil Gymnosperms जो हैं इनका डेवलपमेंट हुआ। लिग्नोप्टेरिस हमने पढ़ा, विलियमसोनिया हमने पढ़ा, बीरबल साहनी के द्वारा ये काम किया गया, विलियमसोनिया सेवार्डियाना, अ, हमने साहनी ये स्पीशीज़ पढ़ी और इनके कुछ प्रमुख कैरेक्टर्स, रिप्रोडक्टिव कैरेक्टर्स हमने स्टडी किए। फिर लास्ट में हमने ये जाना कि कैसे इन फॉसिल्स का आजकल उपयोग हो रहा है। फॉसिल्स जो हैं dead remains of plants and animals, they are used as very good sources of, uh, energy as fossil fuels, for example coal and petroleum. So I hope that you have understood all the topics very well. Thank you.